अलो फ्रेंड आज के इस वीडियो माम आपको यह वतानेजारों की कैसे आप अपने लावा युवा 3 प्रो एंडिएट मॉइलफोन में आप अपने मॉइलफोन के स्टोरिज स्पेस रॉनिंग आउट की प्रॉलम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं? आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल में जानकारी देने वालों तो चलिए आपे वीडियो का हमें स्टार्ट कर लेते हैं देखी दोस्तों सबसे पहले हम आपको यह समझा देता हूँ हमारे फोन में storage space running out की problem कैसे आती है देखी दोस्तों हमारे mobile phone का internal storage होता है वो लगभग full हो जाता है या फिर बिल्कुली full हो जाता है तब जाके हमारे phone में storage space running out की problem देखने को मिलती है तो इसकी solution के लिए आपको करना क्या है देखिए सबसे पहले आपको अपने mobile phone की gallery को open करना है phone की gallery के अंदर आपकी जितनी फालतुगी photo video आपकी पड़ी हुई है न सारी की सारी फालतुगी photo video आपको permanent delete करने है जिससे आपके phone की storage space running out की problem solve हो जाती है अब दोस्तों अगला काम यह करना है देखिए आपके phone में काफी सारे ऐसे apps होते हैं जिनके अंदर आपको backup की setting मिलेगी ठीक है तो जित जिस app के अंदर आपको backup की setting मिल जाती है उन सभी apps में से आपको backup setting को बंद करना है ठीक है यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए example के लिए मैं अपने mobile phone की gallery को open करता हूँ phone की gallery में देखे right side के top पर यह profile picture मिलेगी इसे tap करना है आपका एक page open होगा यह वाला इसमें देखे backup की setting है तो यह backup is off लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस app की backup setting को पहले से यहाँ पर बंद कर रखा है अगर आपके backup setting यहाँ पर चलू रहती है तो इसके ठीक नीचे यहाँ पर mobile phone का setting page open करना है setting page में आपको नीचे की साइटी सिस्टम पर टैप करना है इसके अंतर आपको यह देखे backup की setting है तो यह backup की नीचे off लिखा हुआ है क्योंकि मैंने फोन की backup setting पहले सब बंद कर रहे है अगर आपकी setting चालू रहती है तो इसलिए बंद कर रहा हूं क्योंकि आपकी storage space running out की problem solve हो जाएगी अगला process यह करना है कि आपके mobile phone में जितने भी apps है सबी apps को reset करना है कैसे करेंगे कि किसी भी आपको उगली से दबाके रखी तो आपका यह चोटा सा page open होता है इस चोटा से page में आपको app info लिखा हुआ मिलता है इसे टैप करना है तो आपका यह पेज आगा delete app data का इसे okay करना है आपका यह user data और यह catch in दोनों के सामने ला data यह आपका zero हो जाएगा इस तरह किसे आपको अपने mobile phone के सभी apps को reset कर देना है अब दोस्तों अगला काम यह करना है कि आपके mobile phone में जितने भी फालतू के apps है यानि कि जिन apps को आप इस्तमाल नहीं करते ना उन सभी फालतू के apps को अपने phone से अनिस्टॉल कर देना है जिससे आपके phone की storage space running out की problem solve हो जाती है देखिए दोस्तों फालतू के apps मैं अनिस्टॉल करने के लिए इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आप अपने phone में जब भी किसी app को install करते ना तो जो app होता है इसलिए आपको फोन को reset करने के लिए आपको फोन का setting page open कर लेना है इसके अंदर आपको नीचे की साड़ी रिसेट ऑप्शन टैप करना है इसके अंदर सबसे नीचे डिलीट अल डेटा फैक्ट्री रिसेट पर टैप करना है इससे आपका phone reset हो जाएगा और आपके phone की storage space running out की problem solve हो जाएगी लेकिन आपको phone को reset करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है पहली बात ही ध्यान रखने है आपके phone में जितना भी data सारा data आपके दूसरे phone में transfer कर लीजे या उसका backup ले लीजे दूसरी बात ही ध्यान रखने है आपके phone की Gmail ID और उसका password आपको पहले से note करके र ale वब लो आएपकि र Шांतरी शेन रातेसे आपके लेखने है किया से झूस्झें है कित भातेसे बातेसे उससे जपके क वान पूसरे आपक एार है कि दाने हमएलat बातेसे कि ऐाने हम मु that एाने है और